दोस्तों नमस्ते, चैनल पे आप सबका स्वागत है। पिछले एक महीने से मैं इस चैनल में आ नहीं पाया, मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी और काम भी ज़्यादा हो गया था, उस कारण मैं उस वीडियो बना नहीं पाया। पंद्रह जनवरी का भी जो वीडियो का सेशन था, पंद्रह दिन के बाद जो सेशन होता है उसके भी वीडियो बना नहीं पाया और ना ही इस अभी भी तीस जनवरी के बाद भी अब जाके आज जाके कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को वीडियो बनाने के लिए। दो चीज़ें, दो तीन चीज़ें हैं इंपॉर्टेंटली बता देता हूँ। मैं फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग चैनल आप सब्सक्राइब करके अगर आप मेरे को व्हाट्सएप पे पिक्चर भेजते हैं तभी आपके आपका जो चार्ट है वो कंसिडरेशन में लिया जाता है। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है जी कि फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग पे आपको व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेजना पड़ता है और कुछ नहीं करना होता है। आप सिर्फ हाई लिख के एस्ट्रो लिख के भेज दीजिए। अगर मैं मैं जब भी फ्री होता हूँ मैं आपको उसका रिस्पॉन्स दूंगा। कॉल करने पे इसका कॉल पे कोई रिस्पॉन्स दिया नहीं जाता फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग पे। कॉल सिर्फ पर्सनल रीडिंग के लिए है जो कि चार्जेबल होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर आप लोगों को कहीं पे भी अगर किसी को मैंने रिस्पॉन्स नहीं दिया है पिछले महीने जनवरी के महीने, तो मैं उसके लिए माफ़ी मांगूंगा। और दूसरी चीज़ ये बोलूँगा जी कि आप इससे फिर से रिकन्सिडर करिए और हाई लिख के भेज दीजिए, because मैं बहुत सारे मैसेजेस के रिप्लाई नहीं दे पाया, बहुत सारे मैसेजेस में री कंसिडर नहीं किया because उन्होंने आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। चैनल सब्सक्राइब करना फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग के प्रोसेस में आता है। दूसरा, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद आपकी जो फ्री सिलेक्टेड कुंडली की ही रीडिंग होती है, सबकी रीडिंग नहीं होती है। तो सिंपल लॉजिक ये है कि अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो आपकी रीडिंग होगी, तो इस पर सबकी रीडिंग नहीं होती है। ये मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि फिर से कोई ये बोले जी कि मेरी रीडिंग क्यों नहीं हुई, तो आप वीडियोस देखिए उसके बाद ही मुझसे सवाल पूछिए। सबकी रीडिंग नहीं होती है, सिलेक्टेड कुंडली की रीडिंग होती है। आप बहरहाल जो पंद्रह जनवरी से पंद्रह जनवरी के सेशन में भी कुछ रीडिंग नहीं कर पाया, कोई रीडिंग नहीं कर पाया, और दिसंबर का भी जनवरी का महीना भी आ गया है, थर्टी वाला भी सेशन का है, तो मैंने अभी तीन कुंडलियाँ सिलेक्ट करी हैं, तीन कुंडलियों की रीडिंग मैं कर रहा हूँ। इसके बाद शायद अभी और सिलेक्शन नहीं हुई पा, हो पाए because सारी के सारी कुंडलियाँ फुल फ्लेज तरीके से प्रॉपरली दी नहीं गई हैं, और जो दी गई हैं वो रिपीट क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन मैं एक कुंड मैं कोशिश ये करता हूँ जी कि एक टाइप के क्वेश्चन ही पुटअप करूँ एक वीडियो में, तो एक ही टाइप के क्वेश्चन मल्टीपल मैं पुटअप नहीं कर सकता, तो नहीं करता, तो इसलिए आप लोगों की शायद नहीं हो तो आप रिपीट डाल सकते हैं अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट नहीं होती है तो। बहरहाल आप फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में सबसे पहले मैं एक जो रीडिंग पहली वाली है उसकी बात में बारे में बात कर लेता हूँ। ये पल्लवी जी की रीडिंग है। पल्लवी जी आपका नास का नंबर है नाइन सिक्स नाइन सिक्स सेवन। तो पल्लवी जी आपके जो सवाल थे वो थे जी कि लाइफ में प्रॉब्लम बहुत है। हाँ, तो पल्लवी जी आपकी आपका सिंपल सवाल ये है जी कि लाइफ में प्रॉब्लम है, क्या करना चाहिए, क्या सॉल्यूशन और क्यों है, शायद आपका सवाल यही है। तो इसका जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा।
पल्लवी जी, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है जी कि अगर आपकी कुंडली को देखा जाए तो आप कर्क मतलब कैंसर लगन की हैं। कैंसर लगन की कुंडली में यहाँ पे चंद्रमा जो है वो बारहवें स्थान में जाके बैठ गए हैं, ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठ गए हैं और मंगल के साथ जाके बैठ गए हैं। और बारहवां जो स्थान है वहाँ पे तीन नंबर लिखा है, बुध का स्थान है और बुध खुद जाके अष्टम स्थान में बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो कहीं से भी ये पॉजिटिव साइन नहीं शो करता है। आपको चीज़ बोल देता हूँ, आपकी अभी जो आपका जो मून जो है बारहवें स्थान पे जो बैठा हुआ है, इस कारणवश आपको सूर्य माफ़ कीजिएगा, भगवान शिव की आराधना करते रहना चाहिए। आपको भोलेनाथ की पूजा हमेशा करते रहना चाहिए, जितना हो सके उतना करना चाहिए, उससे आपको अच्छा फल मिलेगा, अच्छा आपको पॉजिटिविटी लाइफ में अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। दूसरा पॉइंट, अगर आप वाइट चीज़ के डोनेशन करते हैं और रेड चीज़ की डोनेशन करते हैं तो उससे भी आपको पॉजिटिव साइन में आपको इंप्रूवमेंट मिलेगी लाइफ में कहीं ना कहीं फॉर श्योर। अब पॉइंट ये आ जाता है जी कि अगर आपकी लाइफ में सिर्फ एक इस पॉइंट की वजह से नेगेटिविटी है तो मैं मान सकता था जी कि मतलब ये थोड़ा बहुत होगा, ज़्यादा नहीं होगा। बट यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे आ जाती है जी कि आपकी जो महादशा चल रही है वो शनि की चल रही है और शनि और चंद्रमा की बनती है नहीं। शनि की महादशा जो है 2032 तक आपकी चलेगी और अभी शनि के अंदर सूर्य की महादशा चल रही है। हालांकि मैं एक चीज़ ज़रूर पॉइंट आउट करना चाहूँगा जी कि शनि की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा लगी थी और 2023 के अप्रैल तक ये अंतर्दशा चली थी। उस टाइम पर आपका टाइम पीरियड बहुत अच्छा रहा होगा जितना मुझे लगता है, क्योंकि शुक्र यहाँ पर आपके भाग्येश के स्थान में बैठ के और उच्च के होके बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं आपको शुक्र ने कहीं ना कहीं घर और धन की लाभ करू जरूर करवाया होगा। हो सकता है स्लो आया हो, पूरा नहीं आया हो क्योंकि शनि की महादशा चल रही है, लेकिन आया ज़रूर होगा, सडन गेन हुआ होगा। हो सकता है जी कि आपके पेरेंट्स के थ्रू आपकी मेहनत से या आपके ससुराल पक्ष से कहीं ना कहीं से पैसा आया हो। अब पॉइंट ये होता है जी कि शनि की जो अंतर महादशा चल रही है, शनि की महादशा खराब क्यों है आपके लिए? खराब इसलिए है क्योंकि एक तो शनि कंबस्टेड है, अपने स्थान पे बैठे हैं, कैप्रिकॉन के घर में शनि अपने घर में बैठे हुए हैं, लेकिन कैप्रिकॉन में, कैप्रिकॉन मतलब जो शनि का अपना घर है, सातवें घर में बैठे हैं आपके लगन में, लेकिन वहाँ जो नंबर लिखा है वो दस लिखा है, वहाँ पे शनि और सूर्य दोनों बैठे हैं। शनि सूर्य की बनती नहीं है और शनि सूर्य ने शनि पे ग्रहण लाया, कंबस्टेड कर दिया है, जो भी बोल सकती हैं आप। इस कारणवश शनि यहाँ पे अच्छा प्रोटेक्शन नहीं दे रहे हैं। साइमल्टेनियसली एक चीज़ बोलूँगा, कैप्रिकॉन लगन में अगर शनि बैठा है तो कहीं ना कहीं ये लगन का जो शनि है, जो मतलब घर में जो अगर शनि बैठा है तो इस घर का शनि कहीं ना कहीं इंसान को प्रैक्टिकलिटी में भेजने की बहुत कोशिश करता है, उसे तपाता बहुत है, उसे बहुत चीज़ें सिखाने की कोशिश करता है। और यहाँ जो मैं देख पा रहा हूँ ये शायद आपके फैमिली मेम्बर्स के, आपके स्पेसिफिकली अगर आपकी शादी हो गई है तो फैमिली लाइफ पार्टनर के थ्रू कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको कंस्ट्रेंट किया जा रहा है। अगर आप अपनी लाइफ को अगर इम्प्रूव करना चाहते हैं, अगर आपकी शादी हो गई है तो मैं यही बोलूँगा देखिए अपने लाइफ पार्टनर के आगे बियॉन्ड सोचना शुरू करिए, उनके, उनको साथ, अगर वो आपकी ग्रोथ में कहीं ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो अपनी ग्रोथ को फोकस करिए और उनको समझाने की कोशिश करिए कि आपकी ग्रोथ से ही फैमिली की ग्रोथ होगी, अगर ऐसा कोई सिनेरियो है तो। बहरहाल एक ही चीज़ बोलूँगा जी कि आपके बर्थ प्लेस से अगर आप दूर जाती हैं, अगर अपने बर्थ प्लेस से अगर फॉरेन लैंड में कहीं आप सेटल करती हैं अपने आप को, तो चंद्रमा आपको सपोर्ट देगा। हो सकता है शनि के इस टाइम पीरियड में आपको इस तरीके की ग्रोथ नहीं मिल रही हो, लेकिन बत्तीस के बाद ज़रूर आपको ये कोशिश करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले भी अगर आप कोशिश करेंगे तो ज़रूर शनि आपको, चंद्रमा आपको ग्रोथ देगा। भोलेनाथ की ज़रूर पूजा करते रहिए और लाल चीज़ और वाइट चीज़ का डोनेशन करिए। मंगलवार और शनिवार को हनुमान चालीसा ज़रूर पाठ करिए, हो सके तो रोज़ पाठ करिए और मेडिटेशन करने की कोशिश करिए, क्योंकि यहाँ पे शनि आपको तपा रहा है। तो शनि सातवें और आठवें घर का मालिक होकर सातवें घर में बैठा है अपने से, और यहाँ पे कहीं ना कहीं फैमिली डिस्प्यूट या लाइफ पार्टनर में कहीं ना कहीं अनसेटिस्फेक्शन दिखा रहा है और सूर्य भी साथ में बैठने के कारण यहाँ कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और कहीं ना कहीं ये फिक्स एसेट्स से भी कहीं ना कहीं रिलेट कर रहा है। तो आपकी प्रॉब्लम्स का मैंने कोशिश किया है जवाब देने का। आई होप मैं प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन देने का ही ऑप्शन हो सकता है। तो मंगलवार की पूजा, चंद्रमा शिव की पूजा और वाइट चीज़ का डोनेशन और लाल चीज़ की कोई भी डोनेशन करते रहिए। अगर हो सके तो हनुमान चालीसा का पाठ डेली बेसिस पे करिए, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपके सवालों के जवाब मैंने दिया है। पल्लवी जी धन्यवाद। नमस्ते। फिर से अब दिव्या जी की कुंडली के बारे में बात कर लेते हैं। दिव्या जी आपका जो लास्ट नंबर है वो है फाइव सिक्स फाइव, ठीक है। आ, आपने दो सवाल पूछे कि गवर्नमेंट जॉब और मैरिड लाइफ कब और कैसे होगी। देखिए अभी कब का तो मैं कह नहीं सकता, कभी भी हो सकती है। शादी का तो क्या ही बोले, आपकी शुक्र की बुध की महादशा चल रही है, बुध की महादशा और बुध अपने ही घर में बैठे हुए हैं। चलिए फिर से शुरू कर देते हैं। आ, आपका जो लगन है वो पाइसेस है, मतलब ट्वेल्व नंबर लिखा है आपके लगन पे। लगन में शनि और चंद्रमा दोनों ही बैठे हुए हैं और जस्ट उसके ऑपोजिट हस्बैंड पार्टनर के घर में सूर्य और बुध बैठे हुए हैं। बुध यहाँ पे कंबस्टेड है, जले हुए हैं, सातवें घर के ओनर होके सातवें घर पे ही बैठे हुए हैं। तो शादी का जो माहौल है वो 2016 से 2033 के बीच में कभी भी हो सकता है, जब आपका मन करे। शुक्र की अंतर्दशा महादशा में ज़रूर होने के चांसेस हो सकते हैं, बाकी कभी भी होने के चांसेस हैं। अभी आपकी जो अंतर्दशा चल रही है वो मून की चल रही है, तो इस वक्त भी आप चांसेस ले सकते हैं। पहली बात कर लेते हैं आपकी मैरिड लाइफ की। आपकी शादी मोस्ट प्रोबेबली आपकी पसंद की शादी हो तो बेहतर रहेगा, क्योंकि शनि आपके लगन में बैठे हैं, चंद्रमा आपके लगन में बैठे हुए हैं और यहाँ पे कहीं ना कहीं मन का विचार ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मन के विचार के हिसाब से अगर आप शादी करें और बुध की महादशा में अगर आप शादी कर रही हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। हाँ, ज़रूर सोच समझ के करिएगा, लेकिन मन के विचार से ही करिएगा और कहीं ना कहीं यहाँ पे आउट ऑफ कास्ट मैरिज का भी साइन दिखाता है। ये आपकी मर्जी है जी कि आप किससे शादी करती हैं, कैसे करती हैं, लेकिन मैरिज का साइन ये दिखाता है, आउट ऑफ कास्ट का दिखाता है, लव मैरिज का दिखाता है। अगर आप लव मैरिज करती हैं तो वो सक्सेस होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं अरेंज मैरिज से कंपैरिजन में, कंपैरेटिवली। ऐसा नहीं है कि अरेंज मैरिज में शादी सक्सेसफुल नहीं होती है, लेकिन अगर वो पसंद की हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगी, लॉन्ग टर्म ज़्यादा चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, वो पॉजिटिव रहते हैं। अदरवाइज शनि कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रॉब्लम ज़रूर क्रिएट करते हैं। साथ में सूर्य की भी दृष्टि पड़ रही है, जस्ट ऑपोजिट बैठे हुए हैं एक दूसरे के, तो यहाँ सन अच्छा नहीं है। और चंद्रमा भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं पहले लगन में शनि के साथ बैठे हुए कंफर्टेबल नहीं फील करते हैं। हालांकि जिस घर में बैठे हैं गुरु है, इनकम का पैसे की कोई कमी नहीं है। अब बात कर लेते हैं गवर्नमेंट जॉब की। देखिए आपकी जो फील्ड है, चंद्रमा लगन में बैठा हुआ है, राहु छठे घर में बैठा हुआ है, सूर्य सातवें घर में बैठा हुआ है और गुरु जो आपके वर्किंग लॉर्ड होते हुए और आपका लग्नेश होते हुए इन, इनकम के घर में बैठा हुआ है। जितना मुझे आ, मुझे जितना अंडरस्टैंडिंग आ रही है, या तो आप टीचिंग लाइन में होंगी, या आप मेडिकल लाइन में होंगी, या आप लिटिगेशन लाइन में होंगी। मुझे जितनी अंडरस्टैंडिंग हो रही है, हो सकता है आप किसी और लाइन में हो, लेकिन आप कहीं ना कहीं सर्विस सेक्टर से रिलेटेड हैं। अगर आप सर्विस सेक्टर से अगर रिलेटेड होंगी, अगर आप सर्विस सेक्टर से हैं, तो बेहतर ये रहेगा जी कि गवर्नमेंट जॉब के आपका गवर्नमेंट जॉब आप कर आप जो करें वो इसी सेक्टर में अगर आप ढूंढ रही हैं तो बेहतर होगा। अब क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं आपकी कुंडली जो है वो सेमी गवर्नमेंट सेमी वर्क दिखा रहा है, मतलब गवर्नमेंट कम बिजनेस। आपके प्रोफाइल में, आपकी कुंडली में कहीं ना कहीं ये जरूर शो हो रहा है कि आप जॉब के साथ साथ बिजनेस भी कर सकती हैं। तो यहाँ पे ड्यूलिटी है वर्क प्रोफेशन में। हालांकि भाग्येश मंगल आपके भाग्य स्थान में बैठा हुआ है और शुक्र के साथ बैठा हुआ है, जो कि आपके लिए बहुत पॉजिटिव साइन है, क्योंकि शुक्र यहाँ पे तीसरे और आठवें घर का मालिक होकर नवम भाव में बैठा है। तो अपने से अगर देखा जाए तो सडन गेन और छोटे भाई बहनों से या मेहनत से आपको ज़रूर लाभ मिलेगा, आपको बहुत पैसा, आपको बहुत अच्छा ग्रोथ मिलेगा। और अगर मंगल खुद अगर दूसरे आपको धन संपत्ति की फिक्स एसेट की कोई कमी होनी नहीं चाहिए। बहरहाल फिर भी अगर आप पूछना चाहते हैं कि गवर्नमेंट जॉब ही करना है आपको, तो मैं बोलूँगा जी कि आप कोशिश ज़रूर करिए, क्योंकि भाग्य स्थान का मालिक है। आपकी जो महादशा अभी सूर्य सॉरी माफ़ कीजिएगा बुध की चल रही है, मंगल का जब अंतर्दशा लगेगी, जो कि मेरे हिसाब से आपको पच्चीस के बाद लगेगी फरवरी के, तो मंगल की जब अंतर्दशा लगेगी तब शायद आप कोशिश करेंगे तो जॉब का प्रोफाइल बन सकता है, या गुरु के महा अंतर्दशा में भी आप कोशिश कर सकते हैं। बट मैं यही बोलूँगा जी कि अगर आप डुअल कोई प्रोफेशन में जाते हैं, जैसे टीचिंग, मेडिकल या एडवोकेसी, तो आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी साइन में और फ्यूचर में अगर आप उससे कोई गवर्नमेंट जॉब मिलता है आपको, तो आपको ज़्यादा बेहतरीन आपको आपकी लाइफस्टाइल में ज़्यादा बेहतर ग्रोथ मिलने के चांसेस होंगे। बहरहाल वो आपकी मर्ज़ी है, आप कैसे प्रोफाइल को अपने डिफाइन करती हैं। बट ये भी बोलूँगा कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब भी ढूंढ रहे हैं तो भी आपको अच्छा पैसा मिलेगा, लेकिन डुअलिटी में ज़्यादा मुझे दिखाई देता है, कंसल्टेशन में ज़्यादा अच्छा प्रोफाइल दिखाई देता है, क्योंकि आपकी प्रोफाइल में डीप स्टडी, राहु के छठे घर में बैठना, राहु का छठे घर में बैठना बहुत ही पावरफुल हो जाता है कभी-कभी, और सूर्य के घर पे बैठा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बिजनेस में अप्स एंड डाउन ज़रूर दिखा रहा है, लेकिन हस्बैंड और पार्टनर के थ्रू या कहीं ना कहीं आपको ज़रूर ग्रोथ मिलने के भी चांसेस बनते हैं। तो राहु पाँचवें छठे स्थान में डिस्प्यूट से भी ग्रोथ दिलाता है। तो आपको मैं यही बोलूँगा जी कि आप अपने करियर में सिर्फ गवर्नमेंट जॉब नहीं, दूसरी चीज़ों में प्रोफाइल ढूंढ सकती हैं, बट अगर गवर्नमेंट जॉब भी ढूंढ रही हैं तो ज़रूर ढूंढिए, आपकी किस्मत में बहुत अच्छे चांसेस हैं। मंगल बहुत स्ट्रांग बैठा है, गुरु बहुत स्ट्रांग बैठा है और मून और चंद्रमा और सूर्य की भी स्थिति अच्छी बैठी हुई है। कुछ उपाय कर लीजिएगा इन सब चीज़ों को लेके तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। धन्यवाद। रोहित जी, आपका लास्ट का नंबर है वन सेवन सिक्स। आपने दो सवाल पूछे हैं मुझसे, सक्सेस इन ऑप्शन ट्रेडिंग और कौन सा स्टोन पहनना चाहिए। Option trading is a very difficult profession, it's very high and very precise thinking needs to be done in option trading. And uh, आपको यही बोलूँगा जी कि आप कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। आपकी कुंडली के हिसाब से अगर आप पूछें तो मैं यही बोलूँगा जी कि आपकी कुंडली में राहु पॉजिटिव है ट्रेडिंग के लिए, बुध पॉजिटिव है और नेगेटिव दोनों हो सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं पांचवें घर से अगर हम देखें तो ट्रेडिंग को हम देखते हैं या शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स को देखते हैं, और पांचवें घर का मालिक होकर बुध आप, आप चौथे घर में बैठा है तो हो सकता है जी कि आप अपनी शॉर्ट टर्म लक से बेनिफिट्स लेके अपनी कन्वीनियंस से अपनी लग्जरी को यूज़ करें, या ये भी हो सकता है जी कि आप अपनी लग्जरी और अपनी कन्वीनियंस को इन्वेस्ट करके अपने शॉर्ट टर्म प्रॉफिट में लगाएं और शायद वो वेस्ट हो जाए। तो दोनों चीज़ें हो सकती हैं। तो बुध का यहाँ पे डाइसी होना थोड़ा बुध यहाँ पे थोड़ा डाइसी है। अब बात ये कर लेते हैं, आपकी महादशा चल रही है गुरु की, और गुरु की महादशा में अभी आपकी केतु की अंतर्दशा चल रही है कि अप्रैल तक के महीने में, तो सावधानी से काम करिएगा, थोड़ा अकेलापन आएगा, अलूफनेस आएगा, तो उसको डील करने की कोशिश करिएगा और नॉलेज जितना मिल सके उतना नॉलेज लीजिएगा। शुक्र आपका, इसके बाद शुक्र की अंतर्दशा लगेगी। शुक्र की अंतर्दशा में मैं आपको ये बोलूँगा कि शुक्र यहाँ पे कंबस्टेड है। कंबस्टेड शुक्र यहाँ पे आपको कुछ खास पॉजिटिव रिजल्ट देने के चांसेस कम करता है। और तीसरे घर में शुक्र बैठा हुआ है, तो इस कारणवश भी यहाँ पे सूर्य और गुरु के साथ में बैठा बैठा हुआ है, जो कि अच्छी चीज़ है, लेकिन यहाँ पे शुक्र कंबस्टेड होने के कारण कुछ ज़्यादा अच्छा प्रोफेश प्रोफेशनली आपको ग्रोथ देने के मदद नहीं करता। और शुक्र के घर भी यहाँ पे देखा जाए तो आपका लगन का मालिक है, तो आप मेहनत अगर करेंगे तो मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, आपकी ग्रोथ मेहनत से होगी। अभी अंतर्दशा में शुक्र है, अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको ग्रोथ ज़रूर मिलेगी। तो स्टडी में या किसी भी चीज़ में आप जाएंगे तो उसमें ग्रोथ लेंगे तो अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं जी कि अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग की बात करते हैं श्योर शॉट, यहाँ पे श्योर शॉट कोई ग्रोथ की गारंटी नहीं है। यहाँ पे सिर्फ एक जो राहु है वो पॉजिटिव है। उल्टा मैं ये बोलूँगा जी कि ऑप्शन ट्रेडिंग के बजाय ट्रेडिंग पे आप इन्वेस्ट करने की सोचे तो बेहतर रहेगा। रीज़न बीइंग क्योंकि मून के साथ शनि बैठे हुए हैं, चंद्रमा के साथ शनि बैठे हुए हैं, और मन अगर विचलित रहेगा, क्योंकि शनि कहीं ना कहीं चंद्रमा को विचलित, मन को विचलित करता है, और मन अगर विचलित रहेगा तो आप पीसफुल ऑप्शन, आप पीसफुल डिसीजन नहीं ले सकते। और चंद्रमा खुद तीसरे के मालिक होकर दूसरे में बैठे हुए हैं, चौथे घर का मालिक है चंद्रमा, आ, मतलब कैंसर लगन का मालिक है, और तीसरा नंबर, तीसरे घर में चार नंबर लिखा और वो अब दूसरे घर में बैठे तो आपकी मेहनत तो ये कम करा रहा है, फिक्स एसेट बढ़ा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं डिस्प्यूट, मन के अंदर डिस्प्यूट क्रिएट कर रहा है, क्योंकि शनि यहाँ पे दसवें घर के और अब नवम घर के भाग्य के मालिक हैं। ये अच्छा पॉइंट है कि भाग्य का मालिक अगर सेकंड हाउस में बैठा है, बुध के घर में बैठा है, ये अच्छा है, लेकिन चंद्रमा के साथ बैठा है ये अच्छा नहीं है, मन को कहीं ना कहीं विचलित या रेस्टलेस करता है। तो इस वजह से हो सकता है कि आपको अपनी ऑप्शन ट्रेडिंग में लॉस होने के चांसेस हों। अगर आप फॉरेन एंटिटीज़ में या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आ, बाकी ये बात बोलूँगा जी, अगर आपने आपने स्टोन का पूछा है तो मैं ये बोलूँगा जी कि हाँ, नीलम आप पहन सकते हैं, लेकिन चंद्रमा को आपको अगर अगर नीलम पहनेंगे तो आपका चंद्रमा और और ज़्यादा अफेक्ट हो जाए, अफेक्टेड हो जाएगा, तो ना ही पहना तो अच्छा रहेगा। अगर आप यहाँ पे कोई पत्थर पहनना चाहते भी हैं तो गोमेद पहनने की कोशिश करिए। राहु जो आपके दिमाग को बहुत जल्दी भगा रहा है, क्योंकि आपकी एज बहुत कम है और लगन में राहु बैठा हुआ है। पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि इंसान बहुत ज़्यादा दौड़ने की कोशिश करता है, वो बहुत ज़्यादा स्पीड में रहता है, तो वो स्पीड राहु देता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो अच्छा नहीं होता ग्रोथ के लिए, कहीं ना कहीं वो नेगेटिव इफेक्ट कर सकता है। तो गोमेद पहनने की कोशिश करिएगा। करिए आपके वजन के हिसाब से गोमेद पहनेगा। अगर आप साठ के जी के ऊपर गए हैं तो करीबन करीबन पाँच रत्ती के आसपास का गोमेद पहनेगा। अगर साठ के जी के नीचे के हैं तो साढ़े चार चार रत्ती के भी गोमेद पहन, तीन रत्ती साढ़े तीन रत्ती का भी नहीं, चार साढ़े चार रत्ती का गोमेद पहन लीजिएगा साठ के जी के अगर नीचे हैं तो। तो वेट के ऊपर डिपेंड करेगा, आपके वेट के हिसाब से किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से पूछ लीजिएगा। तो आप गोमेद पहनिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुक्र के लिए उपाय करिए, शुक्र के उपाय करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अगला समय शुक्र का आ रहा है और शुक्र के उपाय करना ज़्यादा ज़रूरी है। तो माँ लक्ष्मी, माँ दुर्गा और माँ काली का पूजा करिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। मेडिटेशन करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि दिमाग कम भागेगा। उम्मीद करता हूँ आप सबको, आपको भी आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए थोड़ा सा सोच समझ के ही करें तो अच्छा रहेगा। थोड़ा टाइम पीरियड को भी देख के करिएगा। अभी गुरु के टाइम पीरियड चल रहा है तो उतना गुरु भी यहाँ पे आपका सपोर्टिव नहीं है। हाँ, इनकम ज़रूर कराएगा लेकिन लॉस भी करा सकता है। मेहनत से इनकम करेगा तो अच्छा रहेगा। सडन गेन मिलेगा लेकिन मेहनत करेंगे तो मिलेगा, बिना मेहनत के नहीं मिलेगा। तो अगर ऑप्शन ट्रेडिंग पे जाते हैं, सोच समझ के ऑप्शन ट्रेडिंग करिएगा, तो लर्न करिएगा, उसके बाद अगर करते हैं तो शायद फ़ायदा मिलेगा। बाकी मैं यही बोलूँगा, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा या ट्रेडिंग बिजनेस पर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। नमस्ते।